राधिका ने पिछले महीने जमकर खरीदारी की। अरे भाई, त्योहारों का जो मौका था उस पर उन्हें पूरा भरोसा था कि कंपनी की ओर से उन्हें बोनस मिलेगा। ऐसे में उन्होंने पूरी शॉपिंग क्रेडिट कार्ड से कर डाली। क्रेडिट कार्ड का बिल आया तो उन्होंने मिनिमम ड्यू का पेमेंट कर दिया। सोचा जब बोनस मिलेगा तो पूरा पेमेंट कर देंगे। लेकिन इस महीने राधिका को झटके पर झटके लगे। पहले तो उन्हें बोनस नहीं मिला, उस पर भी जब क्रेडिट कार्ड का बिल आया तो मिनिमम ड्यू के बावजूद उनका टोटल ड्यू थोड़ा भी नहीं घटा। उन्होंने इसकी प्लानिंग ही नहीं की थी। ऐसे में उन्हें पूरे बिल का भुगतान करना पड़ा। दरअसल क्रेडिट कार्ड में चूक करने वाली राधिका अकेली नहीं है। अधिकांश कस्टमर्स हर महीने उनकी मेल पर आने वाले क्रेडिट कार्ड स्टेटमेंट्स को पढ़ते ही नहीं हैं। वहीं अगर पढ़ भी लेते हैं तो समझते नहीं हैं। यह Credit Card Statement वो डॉक्यूमेंट होता है जिसमें कंपनी की ओर से लगाए गए हर चार्जेस की डिटेल होती है। ऐसे में आपको Credit Card Statement के बारे में पूरी जानकारी होनी चाहिए। इसकी मदद से आप छुपे हुए चार्जेस का पता लगाकर पैसे भी बचा सकते हैं। इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगी कि Credit Card Statement में क्या जानकारी होती है। आपका Credit Card Statement जो है पूरी डिटेल होता है। इसमें आपके टोटल बिल, मिनिमम ड्यू यानी कितना बिल आपको जमा करना है, ये पूरी राशि लिखी गई होती है। साथ ही भुगतान की अंतिम तिथि, लेट पेमेंट चार्जेस आदि की भी पूरी जानकारी इसमें आपको दी जाती है। सबसे पहले Credit Card Bill भुगतान की लास्ट डेट का जरूर ध्यान रखें। साथ ही बिलिंग साइकिल की तारीखें भी लिखी होती हैं। क्रेडिट कार्ड की पूरी बिल राशि का भुगतान नहीं करते हैं तो बकाया राशि पर 23% से 49% हर साल का मोटा ब्याज लगता है। अगर आप समय पर बिल का मिनिमम ड्यू अमाउंट भी जमा नहीं करते हैं तो ब्याज के साथ साथ बैंक आपसे लेट पेमेंट फीस भी वसूलते हैं। मिनिमम ड्यू अमाउंट ना देने से आपके क्रेडिट स्कोर पर बुरा यानी नेगेटिव असर पड़ता है। अब मिनिमम अमाउंट ड्यू के बारे में समझ लेते हैं। तो मिनिमम अमाउंट ड्यू का अर्थ होता है अगर आप पूरा बिल ना चुका पाएं तो एक छोटी सी राशि का भुगतान कर दें। क्रेडिट कार्ड कंपनी आपको बिल पेमेंट के मामले में डिफॉल्ट नहीं मानेगी। इसका असर आपकी क्रेडिट प्रोफाइल पर नहीं पड़ेगा। लेकिन मिनिमम ड्यू का पेमेंट करने से पहले ये बात जान लें कि इसका कतई ये मतलब नहीं है कि आपको क्रेडिट कार्ड के बिल से छुट्टी मिल गई। कंपनी मिनिमम ड्यू के नाम पर जो पैसे लेती है वो सिर्फ ब्याज और फाइल चार्ज में खप जाता है। आपका मूल अमाउंट जस का तस यानी वैसा का वैसा रहता है। Credit Card Statement में क्रेडिट लिमिट की जानकारी होती है। क्रेडिट कार्ड लिमिट से ज्यादा खर्च करते हैं तो उस पर ओवर लिमिट पेनल्टी आपको देनी पड़ती है। अधिकांश क्रेडिट कार्ड जारीकर्ता लिमिट से ज्यादा खर्च की गई राशि पर 2.5% पेनल्टी के रूप में लेते हैं। साथ ही पाँच सौ रुपये पेनल्टी भी लगती है। Credit Card Statement में लेन देन का विवरण भी होता है। ऐसे में क्रेडिट कार्ड द्वारा किए गए आपके सभी पिछले लेन देन को अच्छी तरह से Check कर लें। अगर कोई पेमेंट फेल होने के बाद भी आपके बिल में ऐड कर दिया गया है तो तुरंत इसकी जानकारी क्रेडिट कार्ड कंपनी को दें। Credit card bill में आपको रिवॉर्ड पॉइंट भी मिलते हैं, उसकी जानकारी भी इसमें दी जाती है। यहाँ कुल रिवॉर्ड पॉइंट की जानकारी के साथ उनकी एक्सपायरी डेट भी आपको दी जाती है। रिवॉर्ड पॉइंट्स लैप्स होने से पहले आप इन्हें रिडीम जरूर कर लें। इसके अलावा Credit Card Statement में लिखी कुछ बातें जरूर Check कर लें। क्रेडिट कार्ड कंपनियां finance charge, foreign transaction fees, balance transfer fees, cash advance fees, late payments fees, कार्ड रिप्लेसमेंट फीस और रिटर्न पेमेंट फीस जैसे चार्जेस भी आप पर लगाती है। अगर आपके स्टेटमेंट में ऐसे चार्जेस आपको नजर आते हैं तो बैंक से बात करके इन चार्जेस को हटाने को लेकर भी आप बात कर सकते हैं। इन छुपे हुए चार्जेस को हटाकर आप पैसे भी बचा सकते हैं। तो इस तरह से आप क्रेडिट कार्ड को सही तरीके से यूज करेंगे तो आप पैसे बचा सकते हैं और चार्जेस लगने से बच सकते हैं।